दोस्तो फनीचर घरों की शोबा बढ़ाते हैं लेकिन घर अगर छोटा हो तो फनीचर को मैनेज करना मुश्किल होता है इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे स्मार्ट फनीचर दिखाएंगे जिसे देखने के बाद आप यही कहेंगे कि क्या ऐसा भी कुछ हो सकता है तो बने रह च स्क्राइब करके बेल ऐकन को जरूर दबादे स्मार्ट स्टडी टेबल दोस्तों स्टडी करने के लिए हंएं स्ट टेबल की जरूरत होती है लेकिन क्या आपके पास ऐसा चेली टेबल है इस टेबल में तीन डॉर है और एकशेयर है जो इस ड्रॉर में बहुत आसानी से क्या ओफिस का वर्क काम पूरा होने के बाद आप इस फनीचर को पहले की तरफ फिट कर सकते हैं मीसाज ओपन अप दोस्तो अगर कभी आपने धाबे पे खाना खाया होगा तो आपको एक लंबी पतली सी टेबल जिस पे लोग बैठ के खाना खाते हैं देखनी को मिल जाएगी और अगर आप ऐसा कुछ अपने घर में लाना चाते हैं वो भी बिना स्पेस की चिंता किये तो आपको मीसाज ओपन अप की जरुरत पढ़ सकती है दिखने में काफी सिंपल लेकिन इसमें एक साथ 5-6 लोग बैठ के खाना खा सकते हैं और खाना खाने के बाद इसे आप फोल्ड करके रख सकते हैं इस तरह का फनीचर आपके घर में बहुत आसानी से फिट हो जाएगा और आपको स्पेस की चिंता करने की भी जरुरत नहीं है रीट्रेक्टेबल स्टेर केस आवेशकता ही अविशकार की जन्नी है दोस्तों ये कहाबत तो आपने जरूर सुनी होगी लेकिन सही माइने में इसको साकार करती है या सीडी आम तोर पे साधारन सीडियां साइज में बड़ी होती हैं और बहुत भारी भी होती है अपने जरुरत के हिसाब से और स्पेस को ध्यान में रखते हुए इस बुढ़े आदमी ने अपने लिए इस सीडी का निर्मान किया है इस सीडी को आबशकता अनुसार होला या बंद किया जा सकता है देखने में भले ही ये काफी सरल लगती हो लेकिन जहाँ स्पेस की खास कमी हो वहाँ इसका इस्तमाल बहुत लाबकारी हो सकता है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते है स्टेयर लिफ्ट दोस्तों अक्सर बुढ़े लोग या जिनके पैरों में दर्द रहता है उन्हें सीडीय चड़ने में काफी तकलीफ होती है खास दोर पे ऐसे लोगों के लिए बनाया गया है या स्टेयर लिफ्ट इस लिफ्ट को यूज करना बेहदासान है पहले इसमें आपको बैटना होता है और आपकी सेवटी के लिए इसमें आपको एक सीट बेल्ट भी दिया जाता है जिसे लगाने के बाद आप इसे on कर सकते हैं जिसके बाद यह lift अपना काम करना शुरू कर देगा इस lift को जीने की side में लगी railing में fit किया जाता है इस lift को आप अपने घर में लगवा सकते हैं भारत में ऐसी कई कमपनिया है जो इस तरह का काम करती है Stair lift की कीमत की बाध करें तो इसका प्राइस 1,00,00 से स्टार्ट होता है सीधी सीडियों के लिए लिफ्ट का प्राइस कम होता है और गुमाबदार सीडियों के लिए इसका प्राइस जादा हो सकता है Cabinet Bed दोस्तो अगर आप बैड लेने की सोच रहे हैं तो जड़ति इस बैड को देख लीजिए या बैड पलक जपकते ही एक अलमारी में बदल सकता है इस बैड को सिंगापुर की एक कमपनी ने बनाया है जिस कमपनी का नाम स्पेसमैन है कमपनी के नाम से आप इस कमपनी के काम की विशेषता का अंदाजा लगा सकते हैं या कमपनी कम स्पेस में बढ़ियां से बढ़ियां फनीचर बनाने का दावा करती है या बेड दस सेकेंड से कम समय में एक अलमारी में बदल सकता है और फिर जब आपको नीन आए तो फिर से या बेड में बदल सकता है कम स्पेस का अच्छे से इस्तिमाल इस बेड से किया जा सकता है छोटा सा दिखने वाला या टेबल कैबिनेट बेड के जादू को भी फेल कर सकता है या छोटा टेबल जरूरत पढ़ने पर एक बड़ा डाइनिंग टेबल बन सकता है इस टेबल को डाइनिंग टेबल में बदन ले के लिए आपको इसे दोनों साइड से खीचना पड़ेगा इसके बाद इसके अंदर दिये हुए वुड़ बोड को आपको टेबल पे लगाना होगा बस आपका डाइनिंग टेबल तयार है इस टेबल का इस्तमाल आप महमान के आने पे कर सकते हैं फिर चाहें आपके घर दो महमान आए या फिर दस ऐसा स्मार्ट फणीचर देखके आपके महमान इसकी तारीफ जरूर करेंगे और उन्हें इस बात की जलन भी होगी कि उनके पास ऐसा टेबल क्यों नहीं है दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे इससे हमारा मोटिवेशन बना रहता है अपना समय देने के लिए धन्यवाद